अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आप सबका। Welcome to my YouTube channel Habiba'seasyrecipes। आज की रेसिपी लेकर आई हूँ मैं कीमे वाला नान। कीमे वाला नान बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी है, तो इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो बनाते हैं हम इसे इजी मेथड के साथ। तो यहाँ पर जी मैंने ले लिया है मैदा और इसके अंदर मैं डालने लगी हूँ ईस्ट, एक खाने का चम्मच भर के। इंस्टेंट ईस्ट है, इसे पहले से हल करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने साथ चीनी डाल दी है एक चम्मच और एक चम्मच डाल दिया है मैंने नमक। कुकिंग ऑयल डाल दिया है मैंने चार खाने के चम्मच जितना और थोड़ा सा बचा लिया है। नीम गर्म पानी के साथ मैं इसे गूंद लूँगी अच्छे से, जिस तरह के नॉर्मली घर का आटा गूंदा जाता है। ना ही डो ज़्यादा ढीली रखनी है और ना ही सख्त। नॉर्मली आटे के जैसे इसे गूंद लूँगी हस्ब ज़रूरत पानी डाल के। और अगर आप नीम गर्म पानी इस्तेमाल करेंगे तो डो जो है वो जल्दी राइज़ हो जाएगी। और आजकल के मौसम के लिहाज से भी तकरीबन एक से डेढ़ घंटा लग सकता है और बाज़ जगहों पर आधे घंटे में भी राइस हो जाती है गर्मियों में ये, और सर्दियों में थोड़ा है कि दो तीन घंटे लग जाते हैं। तो अगर नीम गर्म पानी के साथ गूंदा जाए तो और भी जल्दी ये राइस हो जाती है। तो आटे को मैंने जो है वो अच्छे से नीट कर लिया है और गूंद लिया है इस तरह से। और इसे मैं एक बड़े बाउल में डाल दूंगी क्योंकि बाउल मेरा छोटा है और ये राइस होकर बर्तन छोटा हो जाएगा। तो कुकिंग ऑयल जो मैंने बचा लिया था वो इसके ऊपर मैंने लगाकर इस तरह से इसे दोबारा से सेट कर लिया है। और इसे अब मैं ढाँप कर रख दूँगी तकरीबन आधे से एक घंटे के लिए, जब तक कि राइस नहीं हो जाती। तो गर्म जगह पर रखें तो जल्दी राइस हो जाएगी। ये देखें, तो अब इसकी फिलिंग के लिए मैंने यहाँ पर जो ले लिया है लहसुन के जवे, तकरीबन सात से आठ जवे थे, मैंने काट लिए हैं। हरी मिर्चें हैं तीन अदद और मीडियम कटी हुई प्याज है यहाँ पर मेरे पास दो अदद, तो इन्हें मैं चॉप कर लूँगी। कुकिंग ऑयल ले लिया है मैंने बर्तन के अंदर दो खाने के चम्मच जितना। और यहाँ पर जी मैंने ले लिया है मटन का कीमा, आप इसकी जगह बीफ कीमा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ऑयल के अंदर कीमे को अच्छे से मैं भून लूँगी इसका कलर चेंज होने तक। तो आप चाहें तो कच्चा कीमा भी नान के अंदर डाल सकते हैं, लेकिन हमारे घर में उस तरह से पसंद नहीं किया जाता टेस्ट, तो इसलिए मैं यहाँ पर कीमे को पका कर फिर डालूँगी। तो कीमा जो है वो भून चुका है, उसका पानी जो है वो निकल रहा है। मैंने नमक शामिल कर दिया है एक खाने के चम्मच भर के, लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है मैंने एक खाने के चम्मच भर के, हल्दी डाल दी है मैंने एक चाय का चम्मच भर के। साथ यहाँ पर डाल दिया है जी मैंने धनिया पाउडर एक खाने का चम्मच और गरम मसाला पाउडर एक चाय का चम्मच। तो ये सारी चीज़ें मिक्स करके दोबारा से मैं इसे पकाऊंगी अच्छे से। देखें, अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूंगी और इसे ढाँप कर पकने के लिए रख दूंगी तकरीबन दस से बारह मिनट के लिए। हल्की आंच पे रखूंगी ताकि ये अच्छे से गल जाए।
तो देखें जी, तकरीबन पानी हमारा खुश्क हो चुका है कीमे के अंदर जो डाला गया था और कीमा भी अच्छे से तैयार हो चुका है। और पानी इसका बिल्कुल मुकम्मल खुश्क होने के बाद अब जो प्याज और लहसुन और हरी मिर्चें जो मैंने इसके अंदर चॉप कर दी थी वो मैं डाल दूँगी। और जी यहाँ पर मैंने एक खाने का चम्मच अदरक पिसी हुई भी डाल दी थी, लेकिन वो स्किप शायद हो चुकी है। तो आप अगर चाहें तो अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो मिक्स कर दूंगी इसे। मिक्स करने के बाद अगेन मैं इसे दो से तीन मिनट के लिए ढाँप के रख दूंगी हल्की आंच पे, ताकि प्याज और लहसुन जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए कीमे के अंदर और मिक्स हो जाए। जी फिर से मैं ढाँप दूंगी इसको और यूं ही हल्की आंच पे रहने दूंगी। देखें जी, मज़ेदार सा कीमा हमारा जो है रेडी हो चुका है नान की फिलिंग के लिए। और अब मैं इसे खुला छोड़ दूंगी यूं ही ठंडा होने के लिए। और डो देख लें जी, हमारी राइस हो चुकी है। तकरीबन एक घंटा लगा था इसे राइस होने के लिए। देखें तो अब इसे थोड़ा सा सेट कर लेती हूँ। तो हस्ब ज़रूरत इसके मैं पेड़े बना लूँगी, जितने साइज़ के आपको पसंद हो आप बना लीजिए। मैं नॉर्मली साइज़ के पेड़े इसके बना रही हूँ। तो इस आटे के साथ तकरीबन मैंने आठ पेड़े बनाए थे। तो अभी फ़िलहाल मैं तीन पेड़े बना रही हूँ ताकि आपको मैं दिखा दूँ नान कैसे बनाए जाएंगे। देखें इस साइज़ के पेड़े जो थे वो इस डो की तकरीबन आठ अदद बन गए थे। तो कीमा जो है वो हमारा ठंडा हो चुका है फिलिंग के लिए। तो इस तरह से पेड़े को फैला लेंगे। तो हस्ब ज़रूरत आप इसके अंदर फिलिंग कर लीजिए और इस तरीके से पेड़े को बंद कर लूँगी मैं। ये देखें, इसी तरह से तीनों पेड़े जो हैं वो मैंने फिल कर दिए हैं कीमे के साथ। तो अब आप चाहें तो हाथों की मदद से रोटी को बड़ा कर लें, चाहे तो आप बेलन की मदद से कर लें। तो मैं हल्के हाथों से बेलन के साथ जो है वो इसे बड़ा कर रही हूँ और दबा के मत कीजिएगा क्योंकि कीमा है तो उससे जो है ऊपर से फट सकता है। तो हल्के हाथों से मैंने बेल कर इसे बड़ा कर लिया है और अब हाथों से इसके अंदर इस तरह से नान की शेप बना लेंगे। तो अब जी यहाँ पर मैंने ले लिया है एक योक, एक अंडा ले लिया था, उसकी सफ़ेदी निकाल दी थी और उसकी जर्दी को मैं इस तरह से नान के ऊपर ब्रश कर लूँगी। तो आप चाहें तो बिना अंडे के भी कर बना सकते हैं। तो अंडे से इसका कलर जो है ज़रा खूबसूरत हो जाएगा। तो ऊपर से मैंने ले लिए हैं जी सफ़ेद तिल और ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें लगाना तो लगा लें। तो ओवन की ट्रे मैंने ले ली थी और उसे मैंने ग्रीस कर लिया था और ओवन को पहले से मैंने प्री हीट कर लिया था पाँच मिनट से पहले।
तो ओवन के अंदर रखकर मैं इसे बेक कर लूँगी तकरीबन सात मिनट तक। तो देखें जी, सात मिनट में हमारा नान जो है वो रेडी हो चुका है अच्छा सा। इसे निकाल लेते हैं। तो इसी तरह दूसरे भी तैयार कर लूँगी। तो ज़बरदस्त से नान जो है वो हमारे रेडी हो चुके हैं तीनों, और देखें कितना ज़बरदस्त सा कलर इनका आया है और कितनी खुशबू इनकी ज़बरदस्त सी घर में फैली हुई है। तो आप भी अगर इसी रेसिपी के इसी तरीके से अगर आप बनाएंगे तो आपके भी नान जो हैं वो ऐसे बनेंगे और बहुत ही मज़ेदार बनेंगे। तो इसे काट लेते हैं। देखें दरमियान में से भी अंदर से भी अच्छा खासा कीमा जो है वो और मज़ीद पक चुका है और इतने ज़बरदस्त से ये नान बने हैं, ये देखें। तो अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नई रेसिपी लेकर हाजिर होती हूँ। अल्लाह हाफिज़।